नमस्कार दोस्तों, मैं आ गया हूँ अपनी फेवरेट चीज करने के लिए <laughs> क्योंकि मैंने तीसरी बार इस पिक्चर का टीजर देखा है। क्योंकि मेरे को, मैं एक बार देखता हूँ इमोशनल हो जाता हूँ, बहुत ज्यादा ओवरवेलम हो जाता हूँ, फिर उसके बाद दोबारा देखता हूँ, फिर दोबारा इमोशनल होता हूँ, दोबारा ओवरवेलम हो जाता हूँ। पिछली दो बार में मैंने वीडियो नहीं बनाया, दो बार मैंने अच्छे से इंजॉय किया इसको। अब तीसरी बार मैं फिर से ओवरवेलम होके आया हूँ। कौन सी पिक्चर के टीजर को लेके आया हूँ मैं? मैं आया हूँ आज आपसे Bholaa, B H O L double A three D movie का टीजर टू। टीजर क्यों रिलीज कर रहे हैं ये लोग यार, पता नहीं। जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते इंट्रो में। Let's start the video in three in two in one. Bholaa जो है सीधे शब्दों में Kaithi मूवी का रीमेक है। ये यूनिवर्स में बेस्ड ऑलरेडी एक पिक्चर आ चुकी है जो कि विक्रम, जिसके अंदर कमल हासन, विजय सेतुपति और फहद फासिल। वो पूरा यूनिवर्स बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया यूनिवर्स है, ठीक है। और उनके डायरेक्टर का नाम मैंने अभी तक याद नहीं किया, पर कभी ना कभी तो मैं याद कर ही लूंगा। Kaithi के अंदर थे कार्ती, वो भी बहुत पॉपुलर एक्टर है। अब देखो, इतनी पॉपुलर पिक्चर का, इतनी पॉपुलर फ्रेंचाइजी का रीमेक बनाना बहुत ज्यादा मुश्किल काम है। क्यों? क्योंकि इतनी ज्यादा पॉपुलर वो ऑलरेडी है, उसके पीछे उसके फैंस है, वो गुस्सा हो जाते हैं कि भाई ये बॉलीवुड का कोई और काम नहीं है, इसका रीमेक ही बनाते रहते हैं। सेम फीलिंग्स के साथ मैंने टीजर को देखा था, मेरे को ऐसा लगा था कि यार इनके पास सच में कोई और काम नहीं है क्या, कब तक रीमेक्स बनाएंगे। दृश्यम का रीमेक बना दिया Ajay devgn ने, दृश्यम टू का भी रीमेक बना दिया, सीन टू सीन रीमेक। अब देखो, रीमेक्स बनाने की एक छोटी थोड़ी बहुत चीजें होती है जो I think इस पिक्चर में ठीक की गई हैं। मैं पहले ही बताता हूँ क्या क्या करना चाहिए उनको जो नहीं हो रहा था बॉलीवुड में अभी तक। बॉलीवुड में क्या नहीं हो रहा था? बॉलीवुड में ये हो रहा था कि बॉलीवुड एकदम exact scene to scene remake, climax तक सेम रख रहा था, और जहां पे बॉलीवुड अपना दिमाग लगा रहा था वहां पे चीजें गड़बड़ हो जा रही थी। पर bholaa का टीजर देखने के बाद मेरे को ये रियलाइजेशन हुआ, this is like if you are remaking something, apply your own दिमाग, add something of your own, add some creativity, then show it to people. अब bholaa का जो टीजर रिलीज हुआ है इसको देख के मैं बहुत ही ज्यादा, टीजर टू है ये, बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो गया। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कुछ अपना है, इसके अंदर सारी चीजें जो भी दिखाई गई हैं, जो भी बताई गई है, जिनका जिक्र किया गया है, बिल्कुल एकदम फ्रेश फील हो रही है। ऐसा होता है जी टीजर। पर इसके अंदर अपने Ajay devgn, तब्बू, पंकज मिश्रा और साथ में गजराज जी हैं। गजराज जी शायद विलन है, दीपक डोबरियाल है इसके अंदर। भाई जिस film की कास्ट मुझे याद है ना, वो सच में बता रहा हूँ, जो पॉपुलर लोग हो गए, सीधी बात है, ठीक है। <laughs> अब देखो Ajay devgn जो है इसके अंदर bholaa का रोल प्ले कर रहे हैं। Kaithi में कार्ती ने जो रोल प्ले किया था वही सेम कैरेक्टर है, ठीक है। कैरेक्टर क्या है? कैरेक्टर ये है कि वो जेल से छूटा है और जेल से छूटने के बाद उसको एक असाइनमेंट सौंप दिया गया है पुलिस वाले के द्वारा। क्या असाइनमेंट है, क्या चीज है, वो बाद में देखेंगे। वो जेल से छूटने के बाद अपनी बच्ची से मिलना चाहता था, बट बीच में ये असाइनमेंट आ गया। अब इस असाइनमेंट को करने के बाद ही वो अपनी बच्ची से मिल पाएगा, ठीक है, वरना वो पुलिस वाले उसको दोबारा जेल में डाल देंगे। Something on the lines of this, ऐसा स्टोरी है। तो Kaithi जो है वो उसका सबसे बड़ा इमोशनल एंगल यही था कि यार उसको अपनी बच्ची से मिलना था। मतलब इसका टीजर ऐसी स्टार्ट होता है जो दस साल में एक गुड़िया नहीं दे पाया, वो अपनी बच्ची को पूरी दुनिया देने की सोच रहा है। तो मतलब वो बहुत ज्यादा इमोशनली चार्ज्ड और एक्शन युक्त नाइट है, जो Kaithi में भी सेम है कि एक रात में क्या क्या होता है वो सब दिखाते हैं इसके अंदर। तो भाई वो एक रात में इतना कुछ होता है इसके साथ, वो सब आप देख के हैरान हो जाओगे, क्योंकि मैंने पर्सनली Kaithi देखी है। स्टोरी सुपर्ब है, बहुत बढ़िया है। इवन दीपक डोबरियाल का जो कैरेक्टर इसके अंदर दिखाया गया है, वो मतलब पुलिस स्टेशन के अंदर जो भी भसड़ करता है, जिन जिन लोगों को मारता है, जिस तरीके से मारा है, उसका जो कैरेक्टर है, कैरेक्टर का जो क्रेजी कैरेक्टर है, जो संकी किसी भी टाइम पे कुछ भी कर सकता है, किसी को भी मार सकता है, उस तरह का कैरेक्टर दिखाया है, वो भी बहुत एपिक है। अब ये क्या क्या अलग कर रही है ओरिजिनल से, वो मैं तुमको बताता हूँ। ओरिजिनल से अलग इसके अंदर क्या क्या है भाई, सबसे पहली बात तो ये थ्री में रिलीज हो रही है। तो दूसरी बात, इसके अंदर बहुत ज्यादा पैसा लगाया गया है, एक एक विजुअल इफेक्ट इतना ज्यादा बढ़िया लग रहा है। मैं ये नहीं कहूंगा बिल्कुल ही अच्छा टॉप नॉच है, बट बहुत बढ़िया लग रहा है। इसके अंदर ना जो पिछली मूवी में ना, पिछली मूवी बहुत ग्राउंडेड थी, बहुत ज्यादा ऐसे बहुत कूल नहीं था अपना Kaithi, वो बहुत ग्राउंडेड था, तो नॉर्मल जनता उससे रिलेट कर पा रही थी। अब इसके अंदर I believe कि शिव जी का बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस है अपने कैरेक्टर के ऊपर। तो इसके अंदर त्रिशूल दिखाया है, इनकी भस्म दिखाई है माथे पे, उससे कैरेक्टर डेवलपमेंट I believe कि बहुत ज्यादा हो गया है, बहुत ज्यादा अच्छा हो गया है। I believe कि this religious angle, this Shiv ji वाला angle and the trishul and everything, it has improved the character and added another layer to the character. Plus इसके अंदर जितने भी ट्रक वाले सीन्स हैं, जितने भी वो ट्रक चलाते हुए एक्शन सीक्वेंसेस हैं, यहाँ तक कि इसके अंदर एक बीच में Kaithi में भी एक ऐसा एक्शन सीक्वेंस आता है जब अपना हीरो बिल्कुल डाउन होता है, तब का भाई वो सीन इसके अंदर एंडिंग में दिखाते हैं, वो भी बहुत क्रेजी है, बहुत ज्यादा क्रेजी। उसमें शायद कुछ तो बोलता है वो मर गया क्या, और उसका रिप्लाई करता है Ajay devgn. Ajay devgn की भारी आवाज में वो डायलॉग बहुत कूल लग रहा है। This is हीरोगिरी 10,000 प्रो मैक्स है। And then there is a scene जिसके अंदर वो त्रिशूल को बंदे के अंदर डालता है, पहले बैक वाली साइड से, और फिर उसके बाद उसको जंप करके क्रॉस करके फिर दोबारा से। That's so cool, so amazing, so crazy. पीछे ऐसे वाटरफॉल हो रहा है, रात का टाइम है, ब्लूइश ब्लूइश सा माहौल है चारों तरफ, और बहुत सारे बंदे उसको घेर के खड़े हुए हैं, और ये अकेला ऐसे त्रिशूल के साथ फाइट कर रहा है। ओ my god, this is how you make action. इस पिक्चर का एक्शन बहुत जबरदस्त है। ये मूवी जब स्ट-, जब टीजर स्टार्ट हो रहा है तो वो बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ हो रहा है। आज फिर जीने की तमन्ना है, आज फिर मरने का इरादा है, बहुत ही popular song. I think Ajay Dev-, Devgan को इस पिक्चर के लिए अवार्ड मिलना चाहिए, because he is actually taken original and turned it into something better. Because इसके अंदर इतने सारे बढ़िया शॉट्स हैं, मैं उन शॉट्स को यहाँ पे लगाता हूँ। तब्बू वाला शॉट है, वो जीप में बैठे होते हैं, जीप जा रही होती है, उनके पीछे से रेड कलर ऐसे आता है और उन्होंने ग्लासेस पहन रखे हैं, और वो बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही क्रेजी शॉट्स, बहुत ही ब्यूटीफुल शॉट्स हैं इसके अंदर। इतना सारा सीजी यूज कर रखा है, बाइक वाले, बाइक वगैरह नहीं थी पिछली मूवी में, त्रिशूल नहीं था पिछली मूवी में ऑब्वियसली। और इसके अंदर और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे पायल वाला I think element है, वो शायद पिछली मूवी में भी था बट इसके अंदर भी डाला हुआ है। जो विलन है उसका हाथ नकली है, मेरे को याद नहीं आ रहा, शायद Kaithi में भी ऐसा ही था, बट इसके अंदर विलन का हाथ नकली है, वो भी सीजी हाथ है, तो वो भी देखने लायक होगा कि कैसा होगा। भाई देखो, मैं पर्सनली बहुत ज्यादा <laughs> साइड में यार, मैं हर मूवी के लिए एक्साइटेड हो जाता हूँ, बट इसका पहला टीजर देख के मैं बहुत डिसअपॉइंटेड था but this teaser has brought my hopes ऐसा पूरा टेन थाउज़ेंड मैक्स यार आज पठान रिलीज़ हुई है, मेरे को वो देखने के लिए जाना है तो मैं इस वीडियो को यहाँ पे फटाक से खत्म कर रहा हूँ, उस मूवी को देख के उसके बाद उसका रिव्यू बनाऊँगा। ठीक है, इसके साथ करते हैं इस वीडियो को खत्म। ख्याल रखो अपना, ख्याल रखो अपने परिवार वालों का। भोला थ्री दो महीने के गैप में ही आ जाएगी, जल्दी से आ जाएगी, तभी देख लेंगे, साथ में देखते हैं, साथ में बात करेंगे उसके बारे में। Bye bye take care see in the next peace.